नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 25 जून 2024 और अभी हम डिस्कस करेंगे the Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में, जिसमें पहला आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने एक मार्ग तय किया है कि हिमालयन क्षेत्र में किस तरह से डेवलपमेंट हो। न्यायालय ने हिमालय क्षेत्र में विकास का मार्ग स्पष्ट किया है। ठीक है, इसमें मुख्यतः हम लोग बात कर लेंगे इंडियन Himalayan Region में जो डेवलपमेंट हो रही है वो पर्याप्त पर्यावरण के सुरक्षा संबंधित मानकों के अनुसार नहीं हो रही है। उसी के लिए ने न्यायालय ने कुछ उपाय सुझाए हैं जिससे कि हम लोग विकास के साथ साथ सतत विकास पर जोर दें, जिससे कि वहां का पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित रखने में हमें सफलता मिल सके। ठीक है, तो इसके कुछ उदाहरण को भी हम लोग इस आर्टिकल में विस्तार से डिस्कस कर लेंगे कि अगर हम लोग पर्यावरण से संबंधित मानकों का नजरअंदाज करते हैं तो उसके कितने प्रतिकूल प्रभाव देखे गए हैं। ठीक है, जैसे हिमाचल प्रदेश में 2023 में बाढ़ आ गया था, सिक्किम में तीस्ता बांध का टूट जाना। ठीक है, तो इन सारी समस्याओं को भी हम लोग इस आर्टिकल में विस्तार से डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ पे न्यायालय द्वारा कहा गया है कि अधिकारों और विकास से संबंधित मानदंडों को संतुलित करने की आवश्यकता है। यहाँ पे आर्टिकल 21 और आर्टिकल 14 दोनों को पर्यावरणीय अधिकार से संबंधित अंतर संबंधों को भी विस्तार से समझाया गया है न्यायालय के द्वारा। ठीक है, जिसमें विकास का अधिकार और जलवायु परिवर्तन के अनुकूल होने में सक्षम बनाने के लिए जो है नया संतुलन तैयार करने की आवश्यकता को यहाँ पे सुझाया गया है न्यायालय के द्वारा। इस आर्टिकल में हर एक पॉइंट को विस्तार से पढ़ लेंगे। खासकर Himalayan क्षेत्र में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वहाँ पे पर्यावरण के संरक्षण संबंधित जो उपाय हैं उसको नजरअंदाज किया जा रहा है, जिसके कारण हम अपने भूतकाल में इसके प्रतिकूल प्रभाव को भी देख सके हैं। ठीक है, बहुत सारे प्रतिकूल प्रभाव देखे जा चुके हैं, इसलिए जो है न्यायालय के द्वारा कहा गया है कि हम संतुलन स्थापित करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा जान मान की हानि ना हो और हिमालयन क्षेत्र में पर्यावरण का सुरक्षा सुनिश्चित किया जा सके। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, पेसा ने भारत में वन संरक्षण को कैसे बढ़ावा दिया। पेसा का मतलब होता है Panchayat extension to schedule area act 1996। ठीक है, उसके बारे में भी हम लोग इस आर्टिकल में विस्तार से पढ़ लेंगे। ठीक है, कि पेसा ने अनुसूचित जनजातियों को अनिवार्य राजनीतिक प्रतिनिधित्व प्रदान किया, जिसके कारण जो है वन संरक्षण प्रयासों को बढ़ाकर सशक्त बनाया जा सका। ठीक है, तो यहाँ पे मुख्य बातें की जा रही है। पेशा की बात इसलिए की जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा अगर पर्यावरण का संरक्षण चाहिए तो स्थानीय लोगों का सहयोग बहुत ज्यादा आवश्यक है, जिससे उनके आर्थिक हितों की पूर्ति के साथ साथ पर्यावरण के संरक्षण के लक्ष्य की भी पूर्ति हो सके। ठीक है, तो इसी में आगे कहा जाता है कि पेशा का उपयोग किया इसलिए जा रहा है जिससे कि स्थानीय सरकारी परिषदों में एसटी व्यक्तियों के लिए, जो शेड्यूल कास्ट से संबंधित व्यक्ति हैं, उनके लिए एक चुनावी कोटा पेश किया जाए, जिससे कि पेड़ों के संरक्षण में वृद्धि हो सकेगी और वनों की कटाई में कमी आएगी, ठीक है। इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। मेनली जो है लगातार कहा जा रहा है इसमें कि पेशा के द्वारा फॉरेस्ट की निगरानी की जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा जंगलों का संरक्षण सुनिश्चित किया जाएगा। इसके लिए रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट का भी उपयोग किया जाए, जिससे कि लगातार हम लोग अपने डेटा का सर्वे कर सके। अगर पेड़ कहीं पे काटा जा रहा है तो उसके क्या कारण है, पेड़ न काटने दिया जाए। ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास किया जा रहा है कि फॉरेस्ट कवर को हमें संरक्षित रखना है, ठीक है। और उसके बाद पेशा समय जितने भी क्वेश्चन आ चुके हैं यूपीएससी के प्रीवियस ईयर में, उसको भी हम लोग इस आर्टिकल से संबंधित विस्तार से डिस्कस कर लेंगे। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद अगला आर्टिकल है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल है। मेनली जो है ये तीनों आर्टिकल जो है इन्वायरमेंट से संबंधित है, ठीक है। निकोबार में जो है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट शुरू किया जा रहा है। तो सरकार के द्वारा क्लियर कहा गया है कि हमें मलक्का जल डमरू में सुरक्षा संबंधी चिंताओं को देखते हुए यहाँ पे डेवलपमेंट किया जा रहा है। लेकिन बहुत से लोग जो हैं, बहुत से आलोचक जो हैं वो तर्क दे रहे हैं कि निकोबार में खासकर डेवलपमेंट जो किया जा रहा है बस पर्यटन को बढ़ाने के लिए, ठीक है, इसके लिए जो है वहाँ के स्थानीय जनजातियों के अधिकारों को नजरअंदाज कर दिया जा रहा है। उसके बाद वहाँ पे बहुत से स्थानीय जीव जंतु हैं, उनके अधिकारों का नजरअंदाज किया जा रहा है। तो हर एक पॉइंट को इस आर्टिकल में हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल है human dignity versus religious practices, मानवीय गरिमा बनाम धार्मिक परंपराएं। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया जा रहा है 17 मई का, जहां पे मद्रास उच्च न्यायालय की मदुरई पीठ ने नेरूर सतगुरु सदाशिव बृहंद्राल के विश्राम स्थल पर अन्नदान, जहां पे गरीबों को मुफ्त में जो है अन्न उपलब्ध कराए जाते थे, ठीक है, खाने के लिए, तो उसको 2015 में बंद कर दिया गया था। उसके बाद से जो है अभी 17 मई को मद्रास उच्च न्यायालय ने इस प्रथा को फिर से शुरू कर दिया है। तो इसमें न्यायमूर्ति जी आर स्वामीनाथन ने संविधान के अनुच्छेद 25(1 का हवाला देते हुए इस प्रथा को बहाल किया है, ठीक है। जो नेरूर सतगुरु सदाशिव बृहंद्राल विश्राम स्थल है, वहां पे अन्नदान का जो प्रथा था उसको शुरू करने के लिए आर्टिकल 25(1 का सहारा लिया गया है, ठीक है। तो इस फैसले की तुलना एक खंडपीठ के आदेश से की जा रही है, जिसने संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 के उल्लंघन का हवाला देते हुए इस प्रथा को रोक दिया था 2015 में, ठीक है। तो यह तर्क देते हुए कि यह मानवीय गरिमा और समानता को प्रभावित करता है, इसलिए जो है वहां पे रोका गया था। लेकिन फिर से जो है मद्रास हाई कोर्ट ने इस प्रथा को शुरू कर दिया है वहां पे। तो इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन, जिसमें पहला आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे खास के Himalayan Region में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं देखे जा रहे हैं। इसी के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत से सुझाव दिए हैं।
यह एक सुस्थापित तथ्य है कि भारतीय हिमालयी क्षेत्र IHR Indian Himalayan region Bharat का जल स्रोत होने के साथ साथ अमूल्य पारिस्थितिकी तंत्र वस्तुओं और सेवाओं का महत्वपूर्ण प्रदाता भी है। ये क्षेत्र जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इस समझ के बावजूद जो है इंडियन Himalayan Region में विशेष विकास आवश्यकताओं और अपनाए जा रहे विकास मॉडल के बीच हमेशा से ही मतभेद रहा है, क्योंकि इस क्षेत्र की अर्थव्यवस्था इसके प्राकृतिक संसाधनों के स्वास्थ्य और कल्याण पर निर्भर करता है। इसलिए विकास के नाम पर इनकी अव्यवहारिक डेवलपमेंट जो है कहीं ना कहीं निश्चित रूप से Himalayan Region को बर्बाद कर रही है। इसलिए जो है यहाँ पे न्यायालय के द्वारा एक उचित कदम उठाया गया है, मतलब कि एक दिशा निर्देश तैयार किया गया है जिससे कि हिमालयन क्षेत्र में जो डेवलपमेंट हो रहा है उसके लिए पर्यावरण संबंधित संरक्षण को सबसे ज्यादा महत्व देने की बात की जा रही है, ठीक है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कुछ हालिया निर्णय के मद्देनजर यहाँ पे कहा गया है कि हम एक अधिक मजबूत अधिकार आधारित व्यवस्था की ओर अग्रसर होते दिखाई दे रहे हैं, जहाँ सतत विकास एक मौलिक अधिकार होगा और लोगों और प्रकृति के प्रतिस्पर्धी अधिकारों को उजागर करने वाले न्यायालय के निर्णयों का लहजा और भाव जो है वो भारत में विकास बनाम पर्यावरण बहस की दिशा को स्पष्ट संकेत देता है। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है, तेलंगाना राज्य और अन्य बनाम मोहम्मद अब्दुल कासिम केस के द्वारा कहा जा रहा है, न्यायालय ने कहा है कि समय की मांग जो है वो पर्यावरण के प्रति एक पारिस्थितिकी केंद्रित दृष्टिकोण को अपनाना है जो प्रकृति के संरक्षण को केंद्र में रखेगा, ठीक है। न्यायालय ने कहा है कि मनुष्य एक प्रबुद्ध प्रजाति है, उससे पृथ्वी के ट्रस्टी के रूप में कार्य करने की अपेक्षा की जाती है, ठीक है। मेनली जो है मानव जो है वो अपने विकास के लालच में पर्यावरण को पूर्णतः समाप्त न कर दे, उससे मानव का अस्तित्व भी समाप्त हो जाए। इसलिए जो है कहा जा रहा है न्यायालय के द्वारा कि ऐसा विकास करें जिससे कि हम लोग अपने पर्यावरण को भी सुनिश्चित कर सकें और विकास को भी संतुलित कर सकें, ठीक है। तो मानव जाति के लिए अस्थायी रूप से रहने वाली नदियां, झीलें, समुद्री तटें, मुहाने, पेड़, पहाड़, समुद्र, हवा के अधिकारों का भी सम्मान करने की आवश्यकता है, जिससे कि मनुष्य प्रकृति के नियम से बंधा रहे, ठीक है। क्योंकि अगर इनके अधिकारों को, अगर हम लोग प्राकृतिक संसाधनों के अधिकारों को नजरअंदाज करते हैं, उससे मनुष्य का अस्तित्व ही प्रभावित हो सकता है। तो विनाश का एक मॉडल यहाँ पे बहुत से जो विकास किए जा रहे हैं खासकर हिमालयन क्षेत्रों में, तो पर्यावरण संरक्षण संबंधी मानकों का नजरअंदाज किया गया, उसी की बात की जा रही है। प्रकृति संरक्षण की वस्तु नहीं है बल्कि मौलिक अधिकारों वाली एक वस्तु है, जिससे अस्तित्व का अधिकार, जीवित रहने का अधिकार और जीवन चक्रों को बनाए रखने और पुनर्जीवित करने का अधिकार शामिल है। इसलिए अगर मानव अपना विकास करना चाहता है परंतु वो प्राकृतिक संसाधनों को समाप्त करके नहीं कर सकता है, ठीक है। तो हिमालयन क्षेत्र में अपनाया जा रहा वर्तमान विकास मॉडल इस दृष्टिकोण के बिल्कुल विपरीत है। यही बात यहाँ पे राइटर के द्वारा कहा जा रहा है कि हिमालयन क्षेत्र में जितने भी विकास हो रहे हैं वहाँ पे पर्यावरण संरक्षण संबंधी मानकों का नजरअंदाज किया जा रहा है, ठीक है। वहाँ पे नदियों, नालों पर पनबिजली स्टेशनों की लगातार विकास की जा रही है और यहाँ पे लक्ष्य रखा जा रहा है जिससे कृषि अच्छी हो, लेकिन इन नदियों और नालों के अधिकारों की कोई भी परवाह किए बिना, मतलब कि अगर यहाँ पे बाधा उत्पन्न कर दिया जाता है नदियों के मुख्य मार्गों में या फिर नालों के मुख्य मार्गों में, तो जब मानसून आता है, जब जल का बहाव तेज हो जाता है तो वहाँ पे बहुत से सड़कें और पुल जो हैं साथ में बह जाते हैं। इसलिए यहाँ पे पर्यावरण संबंधी मानकों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। विकास के नाम पर मौजूदा पहाड़ी सड़कों को चार लेन तक बेतहाशा चौड़ा किया जा रहा है। वैसे भी Himalayan Region में कई जगहों पर ये सड़कें हर बार नदी के उफान आने पर बह जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपदा के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। अगर पर्यावरण संबंधी मानकों का हम लोग नजरअंदाज करते हैं उसके कितने प्रतिकूल प्रभाव देखे गए, अनेक त्रासदियां झेलनी पड़ी है वहाँ के स्थानीय लोगों को। जैसे कि हिमाचल प्रदेश में 2023 में आने वाली बाढ़ पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा आपदा के बाद की आकलन में रिपोर्ट में कहा गया है कि बिना किसी आश्चर्य के नदी तल और बाढ़ के मैदानों, खड़ी ढलानों, भूकंपीय क्षेत्रों, भूस्खलन प्रवण क्षेत्रों में मानदंडों, विनियमों का उल्लंघन करते हुए बड़े पैमाने पर निर्माण की पहचान की गई है और हरित क्षेत्र का नुकसान जो है वो आपदा के कारणों के रूप में आने वाले भविष्य में उभर कर सामने आता है। उसी में अगला एग्जाम्पल दिया जा रहा है, सिक्किम में तीस्ता बांध का टूटना और हिमाचल प्रदेश में मानसून की बाढ़ और भूस्खलन दोनों ही 2023 की घटनाएं हैं और हमारे विकास मॉडल द्वारा पर्यावरण, पारिस्थितिकी और समुदायों, विशेष रूप से पहाड़ों पर होने वाले कहर की कड़ी याद दिलाता है। तो पहाड़, जलवायु, जंगल, नदियां, ये सारी चीजें जो है Himalayan क्षेत्र में वो अपने जीवित रहने के, अपने अधिकार के लिए लगातार विवश है, क्योंकि मानव द्वारा जो है अव्यवहारिक तरीके से विकास किया जा रहा है और इन पारिस्थितिकी तंत्रों के अधिकारों को नजरअंदाज किया जा रहा है, ठीक है। तो हम जो भी दृष्टिकोण अपनाना चाहते हैं, चाहे वह पारिस्थितिकी केंद्रित हो या फिर मानव केंद्रित, हिमालयन क्षेत्रों में विकास और विकास की आकांक्षाओं को विज्ञान और लोगों और प्रकृति दोनों के अधिकारों के साथ संतुलित करने की आवश्यकता है, बैलेंस रखने की आवश्यकता है, जिससे कि पर्यावरण का क्षरण ना हो सके, ठीक है। इसी में आगे बात की जा रही है कि वास्तव में न्यायालय ने कई अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय दायित्वों के उदाहरण के साथ अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 21 में निहित मौलिक अधिकारों और मानवाधिकारों के बीच अंतर संबंधों को विस्तार से समझाया गया है न्यायालय के द्वारा, ठीक है, जिसमें विकास का अधिकार और जलवायु परिवर्तन के अनुकूल होने में सक्षम होने का नया अधिकार भी शामिल किया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा है कि एक स्वच्छ पर्यावरण के बिना जो अस्थिर है और जलवायु परिवर्तन की अनिश्चितताओं से अप्रभावित है, जीवन का अधिकार पूरी तरह से महसूस नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अगर स्वच्छ पर्यावरण नहीं रहता है तो जीवन का अधिकार की पूर्ति नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो वंचित समुदायों की जलवायु परिवर्तन के अनुकूल होना या फिर इसके प्रभाव से निपटने में असमर्थता जीवन के अधिकार के साथ साथ समानता के अधिकार का भी उल्लंघन करता है। यहाँ पे बात किया जा रहा है स्थानीय लोगों का, ठीक है। अगर अव्यवहारिक तरीके से वहाँ पे विकास होता है तो स्थानीय लोगों का सही तरीके से जीवन व्यतीत करने में असमर्थ होते हैं, तो इसलिए जो है यहाँ पे दोनों आर्टिकलों का उल्लंघन होता है, आर्टिकल 21 और आर्टिकल 14, ठीक है। इसलिए अनुच्छेद 14 के तहत समानता का अधिकार और अनुच्छेद 21 के तहत गरिमापूर्ण जीवन के अधिकार को इस न्यायालय के निर्णयों, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्य की कार्रवाइयों और प्रतिबद्धताओं और जलवायु परिवर्तन और इसके प्रतिकूल प्रभावों पर वैज्ञानिक आम सहमति के संदर्भ में समझाया गया है न्यायालय के द्वारा, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है कि यह तय है कि जब तक बुनियादी ढांचा टिकाऊ मतलब कि सस्टेनेबल ना हो और भरोसेमंद नहीं होगा, यह लोगों के विकास के लक्ष्यों की प्राप्ति का आधार नहीं बन सकता है। बुनियादी ढांचों की स्थिरता का मतलब जरूरी है कि जलवायु परिवर्तन और उसके परिणाम स्वरूप होने वाले आपदाओं के प्रतिकूल प्रभावों के प्रति भी लचीलापन सुनिश्चित हो, ठीक है। तो देश भर में लोगों के लिए समानता, न्याय और समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए यह आवश्यक है कि संविधान के अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 21 मतलब कि पर्यटन को बढ़ाना है, अगर हिमालयन क्षेत्र में डेवलपमेंट करना है तो वहाँ के स्थानीय लोगों, वहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र संबंधित अधिकारों को भी सुरक्षित रखने की आवश्यकता है। आपदाओं से सामाजिक असमानताएं भी बढ़ती है, लगातार जो है आपदाएं आते हैं खासकर हिमालयन क्षेत्रों में, उससे सामाजिक असमानताएं भी बढ़ती है, क्योंकि गरीब सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं और वे इसके परिणाम से निपटने के लिए सबसे अपर्याप्त रूप से सुसज्जित होते हैं, ठीक है, सबसे अपर्याप्त रूप से तैयार होते हैं। तो सतत विकास के मार्ग पर चलना एक मौलिक अधिकार भी कहा जाता है, जो जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों से मुक्त होने के अधिकार का एक स्वाभाविक परिणाम या फिर अभिन्न अंग या फिर उपसमूह है, ठीक है। तो राज्य को इसका सम्मान करना चाहिए और उम्मीद है कि न्यायालय का फैसला एक बहुत ही जरूरी सुझाव प्रदर्शित करता है, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है कि इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि एक भारत जो है वो एक निम्न मध्यम आय वाला देश है और, और हमारी सबसे बड़ी आबादी जो है वो युवा है, इसलिए तेज विकास भारत की नियति है, ठीक है। तो आपदाओं और अनियमित विकास के बीच का संबंध तेजी से स्पष्ट हो गया है, ठीक है। तो आगे बढ़ने पर एकमात्र तरीका जो है वो आपदा प्रबंधन को विकास योजना में शामिल करना और रोकथाम और लचीलेपन दोनों को दृष्टिकोण को यहाँ पे उजागर करना। मेनली यहाँ पे राइटर के द्वारा क्लियर यहाँ पे हर एक बार यही बात कहा जा रहा है कि डेवलपमेंट करना है तो कीजिए, लेकिन पर्यावरण के क्षरण से नहीं, पर्यावरण को संरक्षित करके, वहाँ के स्थानीय लोगों के अधिकारों को सुरक्षित रख के, वहाँ के पारिस्थितिकी तंत्र, वहाँ के जीव जंतु के अधिकारों को संरक्षित रख के, ठीक है। तो विभिन्न प्राधिकरणों के नियोजन चरण अभिसरण की तत्काल आवश्यकता है ताकि जब किसी विकास की योजना बनाई जाए तो आपदा और जलवायु लचीलेपन के बारे में सभी चिंताओं को भी ध्यान में रखा जाए और इन क्षेत्रों में हरी झंडी मिलने के बाद ही परियोजना कार्यान्वयन शुरू किया जाए। हमें विकास और आपदा लचीलापन दोनों की आवश्यकता है, क्योंकि हमें डेवलपमेंट की तो आवश्यकता है ही, साथ ही जो है इन्वायरमेंट की आवश्यकता है। अगर इन्वायरमेंट ही नहीं होगा तो डेवलपमेंट कोई भी काम का नहीं होगा। तो हमें यह भी चाहिए कि विज्ञान, नीति और कार्रवाई एक दूसरे के अनुरूप हो, ठीक है, तथा इसमें नीति निर्माताओं, योजनाकर्ताओं, वैज्ञानिक समुदाय और जितने भी स्थानीय समुदाय हैं सभी की भागीदारी के साथ ही एक एकीकृत दृष्टिकोण अपनाकर ही जो है Himalayan Region में डेवलपमेंट सुनिश्चित की जाए, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है कि सर्वोच्च न्यायालय के इन निर्णयों और जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों से मुक्त होने के एक मौलिक अधिकारों के मद्देनजर अब सामान्य रूप से लोगों और विशेष रूप से हिमालयन क्षेत्र के लिए एक मौलिक अधिकार है कि एक विकास मॉडल अपनाया जाए जो सस्टेनेबल हो, टिकाऊ हो और हिमालयी क्षेत्रों की वहन क्षमता के अनुरूप बनाया जाए, ठीक है। ये था पूरा का पूरा आर्टिकल जो हिमालयन क्षेत्र में डेवलपमेंट हो रही है वो अव्यवहारिक तरीके से हो रही है, लगातार जो है ईआईए का नजरअंदाज किया जा रहा है तो उसको नजरअंदाज नहीं किया जाए, यही बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा की जा रही है, ठीक है। बहुत से लोगों का अधिकार को सुरक्षित रखा है, जिससे आर्टिकल 14 और 21 को हम लोग सही तरीके से वहाँ पे भी सुरक्षित रख सके हिमालयन क्षेत्रों में, चाहे वो स्थानीय लोग हों या फिर प्राकृतिक संसाधन हो, सभी को संरक्षित रखने की आवश्यकता है। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें कहा जा रहा है पेशा ने भारत में वन संरक्षण को कैसे बढ़ावा दिया, how the PESA has boosted forest conservation in India. PESA का मतलब होता है Panchayat extension to scheduled area act 1996, ठीक है। तो इसी में आगे कहा जाता है कि पेशा ने अनुसूचित जनजातियों को अनिवार्य राजनीतिक प्रतिनिधित्व प्रदान करके वन संरक्षण प्रयासों को और सशक्त बनाया है, ठीक है। राजनीतिक प्रतिनिधित्व मेनली जो है यहाँ पे आर्टिकल में कहा जा रहा है कि पेशा के द्वारा ज्यादा से ज्यादा खास के शेड्यूल्ड ट्राइब के लोगों को पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व किया जा रहा है, जिससे कि शेड्यूल्ड ट्राइब फॉरेस्ट के संरक्षण में बड़े स्तर पे कार्य कर पाए, ठीक है, क्योंकि वो बहुत अच्छे तरीके से जंगली क्षेत्रों को समझते हैं, इसलिए वन संरक्षण के लिए वो सही उपाय सुझाने में सक्षम होंगे, ठीक है। तो राजनीतिक प्रतिनिधित्व का विकेंद्रीकरण और लोकतांत्रिकरण जो है वो स्थानीय समुदायों के आर्थिक हितों का समर्थन करते हुए वन संरक्षण को बढ़ावा दे सकता है। इसी में आगे कहा जाता है कि पेशा का उपयोग किया गया है जिससे कि स्थानीय सरकारी परिषदों में एसटी व्यक्तियों के लिए एक चुनावी कोटा पेश किया गया, जिससे कि पेड़ों की संरक्षण सुनिश्चित होगी, पेड़ों की संख्या में वृद्धि की जाएगी और वनों की कटाई में कमी होगी, ठीक है। तो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट से प्राप्त डेटा से पता चला है कि पेशा के कार्यान्वयन के बाद पेड़ों की संख्या में जो है तीन परसेंट वार्षिक वृद्धि हुई और वनों की कटाई में भी कमी देखी गई। इसलिए जो है ज़्यादा से ज़्यादा एसटी कम्युनिटी को पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व किया जा रहा है, जिससे कि हम लोग इन्वायरमेंट को और अच्छे तरीके से, प्रभावी तरीके से संरक्षित कर सकें, ठीक है। इसी में आगे कहा जाता है कि बढ़े हुए प्रतिनिधित्व में एसटी समुदाय को वाणिज्यिक लकड़ियों और खनन का विरोध करने में भी मदद किया है, जिससे कि राजनीतिक सशक्तिकरण और संरक्षण के बीच सहसंबंध के बजाय कार्यकरण साबित हुआ है, ठीक है। एक सही कार्य किया जा रहा है जिससे कि पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित रखा जा सके, प्राकृतिक संसाधनों को सुरक्षित रखा जा सके, और इसके लिए लगातार विरोध किया जाता है एसटी कम्युनिटी को। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक किया जा रहा है एसटी कम्युनिटी को कि वो पॉलिटिक्स में आए, ठीक है। एक और तंत्र देखा गया है कि एसटी समुदायों का खनन हितों का विरोध, जिससे कि वन स्वास्थ्य बेहतर हुआ है और खदानों के पास के क्षेत्रों में वनों की कटाई में भी कमी आई है। इसलिए जो है लगातार एसटी कम्युनिटी के द्वारा जो खनन होते हैं उसका विरोध किया गया है, ठीक है। तो अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वनवासी अधिनियम 2006, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 के साथ तुलना से पता चला है कि जो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट का पेशा के प्रभाव से परे कोई अतिरिक्त संरक्षण प्रभाव नहीं है, ठीक है। तो यह शोध पत्र जो है वो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के महत्व पर भी प्रकाश डालता है, क्योंकि एसटी कम्युनिटी का भी इससे विकास होगा, एसटी कम्युनिटी भी अपने हितों के बारे में सही तरीके से फैसला लेने में सक्षम हो पाएंगे, जहां स्थानीय लोग जो होंगे उसके पास केवल प्रशासनिक भूमिकाओं के बजाय विवेकाधीन निर्णय लेने की भी शक्ति होगी। तो अध्ययन का निष्कर्ष यह है कि अनिवार्य राजनीतिक प्रतिनिधित्व और समेकित शक्ति वाली एकल संस्था विकास और संरक्षण उद्देश्यों के बीच प्रभावी संतुलन स्थापित कर सकता है। इसलिए एसटी कम्युनिटी को ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज में इन्वॉल्व होने की बात की जा रही है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक किया जा रहा है। अब देख लेते हैं इससे संबंधित कुछ यूपीएससी में आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, यदि किसी विशेष क्षेत्र को भारत के संविधान की पांचवी अनुसूची के अंतर्गत लाया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसके परिणाम को सबसे अच्छे तरीका से दर्शाता है। यह क्वेश्चन 2022 के यूपीएससी के पीटी में आया था। तो इसमें पहला ऑप्शन है, इसे जनजातीय लोगों की भूमि का गैर जनजातीय लोगों को स्थानांतरण रोका जा सकता है। उसका दूसरा ऑप्शन है, इससे उस क्षेत्र में एक स्थानीय स्वशासी निकाय का निर्माण होगा। उसका तीसरा ऑप्शन है, इससे वह क्षेत्र जो है वो केंद्र शासित प्रदेश बन जाएगा। उसका चौथा ऑप्शन है, ऐसे क्षेत्र वाले राज्य को विशेष श्रेणी राज्य घोषित किया जाएगा। इसमें कौन सा कथन सही होगा? इसमें पहला कथन सही होगा, ठीक है। ऑप्शन ए जो है वो सबसे सही उत्तर है, क्योंकि शेड्यूल फाइव अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो इसका डायरेक्ट आंसर दे देंगे, ठीक है, कि शेड्यूल फाइव में सिंपली जो है अधिकार दिया गया है जनजातीय लोगों की भूमि जो है वो गैर जनजातीय लोगों को स्थानांतरण करने से रोका जाता है, ठीक है। और यह संबंधित है आर्टिकल दो सौ चौवालीस एक, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो फिफ्थ शेड्यूल है हमारा उसमें दस स्टेट्स अभी शामिल हो चुके हैं, ठीक है। जैसे कि आंध्र प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, ठीक है, गुजरात हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, झारखंड हो गया, एमपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ठीक है, उड़ीसा हो गया, उसके बाद राजस्थान हो गया और तेलंगाना हो गया, ठीक है। ये दस राज्य जरूर ध्यान रखिएगा जो कि शेड्यूल फाइव के अंतर्गत आते हैं। किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का मानदंड जो है वो जहां जनजातीय आबादी की अधिकता होनी चाहिए। चार पॉइंट यहाँ पे निर्धारित किया गया है अगर किसी भी क्षेत्र को जनजातीय क्षेत्र घोषित करना है, ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र घोषित करना है तो वहाँ पे चार मानदंड पूरे होने चाहिए। जनजातीय आबादी की अधिकता होनी चाहिए, क्षेत्र की सघनता और उचित आकार होना चाहिए, क्षेत्र की अल्प विकसित प्रकृति होनी चाहिए और लोगों के आर्थिक स्तर में स्पष्ट असमानता होना चाहिए, ठीक है, तभी जाकर उस क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित किया जाता है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें कहा जाता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह क्वेश्चन जो है यूपीएससी के 2018 के पीटी में आया था, जिसमें पहला स्टेटमेंट है संकटपूर्ण वन्य जीव पर्यावास, जिसको क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट की परिभाषा जो है वो वन अधिकार अधिनियम 2006 में समाविष्ट है। उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट है भारत में पहली बार जो है बैगा जनजाति को पर्यावास अधिकार दिया गया। उसके बाद तीसरा जो स्टेटमेंट है केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय जो है वो भारत के किसी भी भाग में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के लिए पर्यावास अधिकार पर आधिकारिक रूप से निर्णय लेता है और उसकी घोषणा करता है। तो इसमें कितने कथन जो हैं वो सही है? तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पहला और दूसरा कथन सही है, तीसरा कथन गलत है, ठीक है।
इसलिए जो है इसका सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि संकटपूर्ण वन्य जीव पर्यावास की परिभाषा को केवल अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वनवासी वन अधिकारियों को मान्यता अधिनियम 2006 में शामिल किया गया था, इसलिए जो है पहला ऑप्शन सही है, ठीक है। उसके बाद केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय एक नोडल मंत्रालय है जो भारत के किसी भी भाग में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह के लिए पर्यावास अधिकार पर आधिकारिक रूप से निर्णय लेता है और उसकी घोषणा करता है, ठीक है, नोडल है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा कि केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय जो है एक नोडल मंत्रालय है। और वर्ष 2006 के वन अधिकार अधिनियम के तहत बैगा जनजातियों को पहली बार पर्यावास का अधिकार दिया गया था, इसलिए दूसरा ऑप्शन सही है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें हम लोग बात कर लेंगे निकोबार क्षेत्र में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है जिसका कॉस्ट लगभग बहत्तर हजार करोड़ है, ठीक है। तो इसे बहुत से लोग वहाँ के स्थानीय जनजाति प्रभावित हो रहे हैं, वहाँ के जीव जंतु प्रभावित हो रहे हैं, वहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित होगा। तो इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे एक बार चेक किया जा रहा है केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। उसी की बात इस आर्टिकल में की गई है कि केंद्रीय जनजातीय मामलों का मंत्रालय ग्रेट निकोबार द्वीप पर बहत्तर हजार करोड़ रुपए की बुनियादी ढांचा परियोजना के लिए वन मंजूरी प्रक्रिया की समीक्षा कर रहा है। इस परियोजना में क्या क्या है ये बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान रखिएगा कि ट्रांसशिपमेंट बंदरगाह, अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, टाउनशिप विकास और एक गैस और सौर आधारित बिजली संयंत्र शामिल है जो 130 वर्ग किलोमीटर से अधिक वन को कवर करता है, ठीक है। फिगर में मैं दे दिया हूँ, ये जो चार क्षेत्र हैं यहाँ पे ये जो है प्रोजेक्ट बनाए जा रहे हैं, ठीक है। तो एक विशेषज्ञ समिति द्वारा चरण एक पर्यावरणीय मंजूरी दी गई है जो पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर के बावजूद हरियाणा में प्रतिरूपक मतलब कि कंपनसेशन वन रोपण की अनुमति दी गई है, ठीक है। तो यह परियोजना जो है वो गलेथिया खाड़ी में लेदर बैक कछुआ, इसके लिए सबसे ज्यादा संवेदनशील स्थिति हो गई है, ठीक है, क्योंकि उसके लिए वो स्थानीय क्षेत्र है, ठीक है। तो लेदर बैक कछुआ जैसी दुर्लभ प्रजातियों के लिए खतरा उत्पन्न हो गया इस प्रोजेक्ट के कारण। तो आलोचकों का तर्क भी है कि सरकार का असली उद्देश्य जो है निकोबार में पर्यटन को बढ़ाना है, न कि केवल मलक्का जलडमरू के पास द्वीप के रणनीतिक स्थान का लाभ उठाना है। इसलिए ठीक है, यहाँ पे कुछ आलोचकों के द्वारा कहा जा रहा है कि मेनली जो सरकार ये प्रोजेक्ट लेके आई है वहाँ पे सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए नहीं, चीन को नियंत्रित करने के लिए नहीं, वहाँ पे मेन उद्देश्य जो है सरकार का वो पर्यटन को बढ़ाना है। तो पर्यावरण मंत्रालय ने पर्यावरण मंजूरी और मूल्यांकन प्रक्रिया के विवरण को भी गुप्त रखा है। तो स्थानीय जनजातीय अधिकारों, मुख्य रूप से ये ध्यान रखेगा, शोम्पेन जनजाति निकोबार में है, ठीक है। तो शोम्पेन जनजाति के अधिकारों की कथित तौर पर अनदेखी की जा रही है। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने स्पष्टीकरण मांगा है और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण एनजीटी, ठीक है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने रिपोर्ट मांगी है, लेकिन विवरण जो है वो अभी भी पब्लिकली अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है, सार्वजनिक नहीं किया जाएगा।
तो इसी में आगे कहा जाता है कि सरकार को इस विशाल परियोजना पर पारदर्शिता और परामर्श को प्राथमिकता देनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे जैसे कि फॉरेस्ट यहाँ पे क्षरण हो जाएगा, बहुत बड़ी मात्रा में जो है पेड़ काटे जाएंगे तभी तो प्रोजेक्ट बनेगा, वहाँ के स्थानीय लोग प्रभावित होंगे, वहाँ का जो स्थानीय जनजाति हैं वो प्रभावित होंगे, और जो दुर्लभ जीव जंतु रहते हैं वहाँ पे उनका पारिस्थितिकी तंत्र भी प्रभावित हो जाएगा। इसलिए जो है यहाँ पे सही तरीके से मूल्यांकन करने के बाद ही ये प्रोजेक्ट को शुरू करने की बात की जा रही है यहाँ पे राइटर के द्वारा इस आर्टिकल में, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें हम लोग बात कर लेंगे human dignity versus religious practices के बारे में, ठीक है। मानवीय गरिमा बनाम धार्मिक प्रथाएं। तो 17 मई को मद्रास उच्च न्यायालय की मदुरई पीठ ने नेरूर सतगुरु सदाशिव ब्रह्मेंद्राल के विश्राम स्थल पर अन्नदानम मतलब कि मुफ्त दान देना और अंग प्रदक्षिणम मतलब कि परिक्रमा को फिर से शुरू कर दिया, जो कि 2015 में बंद कर दिया था ये प्रथा को, ठीक है। तो बंद किया गया था आर्टिकल 14 और 21 के कारण और फिर से शुरू किया गया है आर्टिकल 25 एक के कारण, ठीक है। तो यहाँ पे न्यायमूर्ति जी आर स्वामीनाथन ने संविधान के अनुच्छेद 25 एक का हवाला देते हुए इस प्रथा को बहाल किया है जिसमें भक्तों की आस्था को निजता के अधिकार से जोड़ा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, भक्तों की आस्था को यहाँ पे निजता के अधिकार के साथ जोड़ा गया है, राइट टू प्राइवेसी, ठीक है, जो अभी क्वेश्चन आया था यूपीएससी के पीटी में, ठीक है, जिसमें उनकी व्याख्या के अनुसार आध्यात्मिक रुझान भी शामिल है। तो इस फैसले की तुलना में एक खंडपीठ के आदेश से की गई जिसने संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 के उल्लंघन का हवाला देते हुए इस प्रथा को रोक लगा दिया गया था 2015 में। तो यह तर्क देते हुए कि यह मानवीय गरिमा और समानता को प्रभावित करता है ये प्रथा, ठीक है। मतलब इसमें क्या दिक्कत हो सकता है, गरीब लोगों को अगर अनाज उपलब्ध कराया जा रहा है, भले ही कोई धार्मिक संस्थान हो, लेकिन वो एक सही कार्य कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ सोचने की बात है कि उसकी जो पैसे की उपलब्धता है वो कहाँ से सुनिश्चित हो रही है, ठीक है, ये भी चीज़ें देखने की आवश्यकता है। तो न्यायमूर्ति स्वामीनाथन के निर्णय ने एक जन आंदोलन की अनदेखी की जो यौन अभिविन्यास अधिकारों को मान्यता देने का समर्थन करता था, इसे आध्यात्मिकता के साथ उचित रूप से समान करने में विफल रहा है। ये जो निर्णय दिया गया है न्यायमूर्ति स्वामीनाथन के द्वारा, बहुत, बहुत से लोग इससे जो है नाराज हैं, ठीक है। तो कर्नाटका के कुंके सुब्रमण्यन मंदिर में इस तरह की प्रथा से जुड़े मामले का हवाला दिया गया है, लेकिन न्यायमूर्ति स्वामीनाथन ने यह कहते हुए खारिज कर दिया कि कर्नाटका में विवादित प्रथा में केवल ब्राह्मणों के अवशेष शामिल थे। उन्होंने वर्तमान मामले में सांप्रदायिक सौहार्द और सामाजिक एकीकरण पर जोर दिया, जिसमें सभी भक्तों ने भाग लिया, ठीक है। ये कुछ मुद्दे हैं, कुछ एग्जाम्पल्स आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। एक मद्रास का मामला है, मदुरई का, और दूसरा कर्नाटका का। तो यहाँ पे कुछ आलोचकों के द्वारा कहा जा रहा है कि उन्होंने संविधान में निहित वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद और जांच की भावना को विकसित करने के कर्तव्यों की उपेक्षा की है। बहुत से आलोचक जो है इनके निर्णय से खुश नहीं है और राज्य से हानिकारक धार्मिक प्रथाओं को बदलने का आग्रह किया है, ठीक है। तो सांस्कृतिक सापेक्षवाद और सार्वभौमिकता के बीच संघर्ष को उजागर किया गया है, जिसमें न्यायाधीश ने पूर्व का पक्ष लिया है, जो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार मानदंडों से अलग है, ठीक है। तो बहुत से लोग जो है ये निर्णय से, इस धार्मिक निर्णय से नाराज हैं, ठीक है। लेकिन समानता के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए ही इस तरह का निर्णय लिया गया है, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने के लिए आर्टिकल 25 एक को सुनिश्चित करने के लिए ही जो है इस तरह का निर्णय न्यायालय के द्वारा लिया गया है। तो ये थे आज के the Hindu के कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल और उससे संबंधित कुछ यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। तो कैसा लगा आज का डिस्कशन, प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.